तो देखिए दोस्तों, सिलाई करने के लिए हमें सबसे पहले क्या करना है, यहाँ पर देखिए ये जो कलियां हमने कट की थी ना, तो क्या करना है, इसको हमें इस तरह से ऐसे फोल्ड करना है। और ऐसे फोल्ड करने के बाद में देखिए यहाँ पर हमें इसको एकदम बराबर में फोल्ड कर लेना पहले तो। उसके बाद यहाँ पर देखिए हमें इसको यहाँ से हमें सिलाई चलाना शुरू करना है। यहाँ से मतलब इसको इस तरह से तिरछा करना है और ऐसे करते करते हमें यहाँ पर करीबन आधा इंच का कपड़ा दबाते हुए इसको हमें इस तरह से सिलाई लगा लेना है। सिलाई लगाना हमें यहाँ से शुरू करना है इस तरह से करके, और यहाँ से हमें इसको ऐसे आगे चला देना है। दोस्तों आपको यहाँ पर एक बात का ध्यान रखना है, आप कलियाँ ज्वाइंट करते हो तो आपको यहाँ पर पीछे इस तरह से थोड़ा सा हाथ रखना है ताकि कलियों में बिल्कुल भी झोल ना आए। मतलब जो हम पतले कपड़े में मशीन चलाते हैं तो कपड़े में झोल आ जाती है, यानी इस तरह से देखिए हल्का सा आप इसको हाथ रखोगे तो ये कपड़ा एकदम अच्छे तरीके से कलियाँ इसमें आसानी से ज्वाइंट हो जाएगी। ये देखिए मैंने इस तरह से पूरी कलियाँ ज्वाइंट कर ली है और आपको इसी तरह से यानी जो हमने अस्तर वाली कलियां कट की थी उनको भी ज्वाइंट कर लेना है। देखिए आपको यहाँ पर पूरी कलियां जोड़ने के बाद में आपको इसको यहाँ से इस तरह से पकड़ के नाप लेना है, यानी आपकी जितनी भी कमर है आपको उससे, यानी देखिए हमें कमर रखना है 19.5, यानी टोटल 39 इंच कमर है तो हमें 19.5 रखना है। तो यहाँ पर आपको जितनी कमर है उससे आपको 1 इंच एक्स्ट्रा लेना है, यानी आपको इसको 20.5 इंच तक इसको तैयार कर लेना है। तो अभी देखिए ये 22.5 इंच आ रहा है, यानी टोटल इसमें 2 इंच ज़्यादा है। तो आपको इसमें सभी कलियों में थोड़ा थोड़ा दबा के आपको इसको 20.5 इंच कर लेना है। देखिए इस तरह से, ये देखिए मैंने इसको इतना सा दबाया है और यहाँ से मैंने इसको इस तरह से पूरी कलियों को थोड़ा थोड़ा दबा लेना है। और ये करीबन हमें इसकी जो चौड़ाई रखनी है वो 20.5 इंच रखनी है। और इसी तरह से दोस्तों आपको यहाँ पर ये अस्तर वाली कलियाँ भी ज्वाइंट कर लेना है और इनको भी आपको इसी नाप के बराबर इसको तैयार कर लेना है। अब देखिए इन दोनों को इस तरह से अटैच करना है। तो यहाँ पर देखिए मैंने इसको भी सीधा लिया है और इसको भी मैंने सीधा रखा है। तो इनको हमें इस तरह से बराबर में यहाँ पर हमें सिलाई लगा देना है। अब देखिए इसको हमें इस तरह से ऐसे फोल्ड कर लेना है।
और ऐसे फोल्ड करने के बाद में यहाँ पर देखिए हमें इसको इन चारों पल्लों को हमें एकदम बराबर में पकड़ना है। इस तरह से देखिए, इस तरह से पकड़ने के बाद में यहाँ पर देखिए हमें ऊपर से करीबन 5 इंच का हमें गैप छोड़ देना है अंदाज से, या आप इसको नाप के भी छोड़ सकती हो इस तरह से। और यहाँ पर आपको करीबन 1 इंच यहाँ पर कपड़ा दबा देना है। इस तरह से आपको ये सिलाई लगाना है। ये देखिए मैंने करीबन यहाँ पर 1 से 1.5 इंच की लंबाई में ये सिलाई लगाई है। उसके बाद आपको यहाँ पर इसको इस तरह से रखना है और नीचे वाली कलियों को आपको इसको पहले ज्वाइंट कर लेना है। उसके बाद आपको यहाँ से ये अस्तर वाले कपड़े को भी इस तरह से सिलाई लगा देना है। इस कपड़े को आपको अंदर कर लेना है इस तरह से। देखिए मैंने यहाँ पर ये सिलाई इस तरह से लगाई है। यहाँ पर मैंने करीबन आधा इंच का गैप छोड़ा है इसमें। अब इसमें हम चेन लगाते हैं। देखिए यहाँ पर इसको मैं इस तरह से ऐसे फोल्ड कर लेना है और यहाँ पर हमें इसको इस तरह से ऐसे ऐसे रख देना है।
ये देखिए इसमें चेन भी लग गई है, यहाँ से इसको कट कर लेना है। अब इसमें हम नीचे की साइड में इसमें हम बॉर्डर लगाएंगे, जो कि बुकरम का पट्टा लगाने वाले हैं। तो वो किस तरह से लगाएंगे आगे देखते रहिए। अब देखिए हमें यहाँ पर लहंगे में नीचे बॉर्डर लगाने के लिए यहाँ पर हमें 4 इंच का एक इस तरह से बुकरम का हमें ये पट्टा फाड़ लेना है। आप चाहो तो इसको कम ज़्यादा कर सकते हो, मैंने इसकी चौड़ाई 4 इंच रखी है। और यहाँ पर देखिए हमें इस तरह से कपड़ा ले लेना है, जो कि इस तरह का बचा था कपड़ा वो ले लेना है और इसको हमें इस तरह से रखना है। ऐसे रखने के बाद में यहाँ पर देखिए हमें यहाँ पर हमें आधा इंच का गैप छोड़ देना है इस तरह से। उसके बाद हमें एक्स्ट्रा यहाँ पर जो भी कपड़ा उसको हमें इस तरह से फोल्ड कर लेना है। इस तरह से हमें आगे इसको जॉइंट लगाते जाना है और ऐसा करके हमें यहाँ पर हमें हमारी लहंगे की जितनी चौड़ाई यानी लहंगे का जितना घेर है उतना हमें इसको कंप्लीट तैयार कर लेना है लंबाई में। अब देखिए यहाँ पर हमें लहंगा लेना है और हमने जो बॉर्डर तैयार की थी तो उसको हमें इस तरह से लगाना है। तो यहाँ पर देखिए ये आधा इंच का कपड़ा इसमें इस तरह से है, तो मैंने यहाँ पर आधा इंच का इस तरह से ले लिया है और यहाँ से हमें इसको इस तरह से लगाना शुरू करना है। अब इसको फोल्ड करके और यहाँ पर हमें सिलाई लगा लेना है वापस से। इसको इस तरह से फोल्ड करना है। देखिए इसको हमें इस तरह से फोल्ड करना है और यहाँ से हमें इसको सिलाई लगा लेना है।
अब देखिए इसको फोल्ड कर लेना है और यहाँ पर मैंने इसको नाप लिया है। आपके लहंगे से आपको इसको करीबन आधा से पौन इंच इसको कम ही रखना है अस्तर वाले कपड़े को। तो आपको इसको इस तरह से ऐसे फोल्ड कर लेना पूरे कपड़े को। इसमें हम बेल्ट लगाते हैं तो सबसे पहले तो हमें यहाँ पर इस कपड़े पे इस अस्तर को अटैच कर लेना है। अब देखिए यहाँ से हमें बेल्ट को लगाना शुरू करना है। तो यहाँ पर हमें करीबन 1 इंच कपड़ा ये बेल्ट का बाहर निकाल देना है इस तरह से। अब यहाँ पर हमें इसको इस तरह से ऐसे फोल्ड कर लेना है। दोनों साइड से इसको हमें फोल्ड कर लेना है। उसके बाद हमें इसको लहंगे की लंबाई नाप के और इसको हमें बेल्ट को फोल्ड कर लेना है। तो देखिए दोस्तों, मैंने यहाँ पर लहंगे की लंबाई नाप के यानी 38 इंच हमारी लहंगे की लंबाई थी, तो मैंने इस तरह से नाप के अकॉर्डिंग इसको हमें इस तरह से ऐसे फोल्ड कर लेना है। देखिए जो मैंने यहाँ पर डिज़ाइन रखी थी ना, वो एकदम बराबर आई है। ये देखिए कितनी फिनिशिंग के साथ में यहाँ पर ये बेल्ट लगा है।